Hello friends, question number next. At the vertex C of a triangle A B C, हमारे पास जो triangle ए बी सी है उसके सिरे सी से, which is right angle at C, जो मेरा triangle जो है ना ए बी सी वो राइट एंगल है, यानी 90 डिग्री का कोण है सी पॉइंट के ऊपर। The principal axis perpendicular to the plane, मेरा जो principal axis है जो समतल है उसके क्या है, उसके परपेंडिकुलर है। And two other incline to the side at the angle, और दो सिरे जो है ना उनके बीच का जो कोण है ना वो ये है। ओके, क्लियर है ना? तो जाहिर सी बात है भाई, ये सबसे पहले मैं ग्राफ बनाऊंगा और आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ओके, सपोज that ये मेरा कोई triangle है, this is my triangle A B C. ये वाला पॉइंट मैंने सी मान लिया, ये वाला पॉइंट मैंने बी मान लिया, and suppose that this is A. Okay, और मैंने यहाँ से जो है ना ये एक्स एक्सिस ले लिया और इसको ऊपर बढ़ा करके यहाँ मैंने वाई एक्सिस ले लिया, और यहाँ मैंने परपेंडिकुलर की बात क्वेश्चन के अंदर कह रहा है, ये मैंने ले लिया Z axis. Okay, principal axis are perpendicular to the plane, ये जो प्लेन है, ये जो प्लेन है यहाँ उसके परपेंडिकुलर है principal axis. ओके, क्लियर है ना? आगे की बात करता हूँ, ध्यान से सुनना आप। और मेरे को दिखाना है कि the other two side incline to the side of the angle, साफ साफ लिखा हुआ है two other incline to the side at the angle, यानी जो है ना जो उनके बीच का कोण है, दो साइड के बीच का जो कोण है वो आपको ये दिखाना है। Okay, this is your question. चलो भाई, पहले थोड़ी सी थ्योरी है वो लिखता हूँ, उसके बाद आगे की तरफ चलूँगा। Suppose that capital M be the mass of a triangle A B C, मैंने triangle का मास कितना मान लिया, एम मान लिया। Capital M be the mass of triangle A B C. Okay, clear. अगर मान लिया इस triangle का जो मास है वो एम है, तो जाहिर सी बात है मैं सीधा बोल रहा हूँ then the triangle is equimomentum state, then the triangle is E Q U I momental. मेरा जो triangle है, जो पीछे प्रॉपर्टीज़ आपको मैंने पढ़ाई हैं इस lecture सीरीज़ के अंदर, ये जो triangle होगा क्या होगा भाई, इक्वो मोमेंटल होगा। कहाँ से होगा? टू थ्री पार्टिकल्स, उन थ्री पार्टिकल से जिनका mass is capital M upon three है। यही तो बताया था, अगर इस triangle का टोटल मास एम है तो यहाँ कितना काम करेगा, एम बाई थ्री काम करेगा। अगर आप lecture सीरीज़ देखते हुए आ रहे हो तो आपकी समझ आएगा, और अगर बिल्कुल पहली बार देख रहे हो तो प्रॉब्लम होगी। यहाँ कितना काम करेगा, एम बाई थ्री। यहाँ कितना होगा भाई, एम बाई थ्री। क्लियर है ना? अब ध्यान से सुनो, अगर ये टोटल डिस्टेंस बी है तो ये इसका मिड पॉइंट है। ओके, फिर बता रहा हूँ ये टोटल डिस्टेंस कितनी है, इधर से मेंशन भी कर रहा हूँ। अगर ये बी है यहाँ से यहाँ तक, ओके, यानी ऐसी अगर आपके पास बी है, अगर एम पॉइंट के कोऑर्डिनेट की मैं बात करूँ तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो कितना होगा भाई, एक तो होगा ज़ीरो, वाई कोऑर्डिनेट इसका कितना होगा बी बटे दो, जेड कोऑर्डिनेट कितना होगा ज़ीरो, क्यों वाई एक्सिस के ऊपर है। अगर मैं एक्स कोऑर्डिनेट की बात करूँ, ध्यान से देखना है बेटा, क्लियर है ना। अगर ये वाली दूरी टोटल की टोटल ए है, suppose that this distance is a, आपको को भी पता है कि this point is the mid point, तो ये वाला जो पॉइंट होगा बेटा, ये होगा, ये वाला पॉइंट ये होगा कितना भाई, इधर लिख दूँ यहाँ, ए बटे दो होगा, ज़ीरो होगा और ज़ीरो होगा एक्स एक्सिस के ऊपर। ये वाला जो पॉइंट होगा, ध्यान से सुनो बेटा, इधर से ये और इधर से ये, ये वाला जो पॉइंट होगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये वाला पॉइंट होगा ए बटे दो होगा, बी बटे दो होगा और ज़ीरो होगा। देखो कैसे, देखो आप अलग से निकाल करके दिखा रहा हूँ ये वाला पॉइंट कैसे होगा। ये सिचुएशन है आपके पास भाई, यहाँ से ये है पॉइंट आपका, यहाँ ऐसे है, ये पॉइंट है, एक तो दूरी ये होगी, एक दूरी ये होगी, ये वाली दूरी कितनी है यहाँ से यहाँ तक भाई, जितनी दूरी ये है उतनी दूरी ये होगी। ये दूरी तो ए अपॉन टू है ना एक्स एक्सिस के ऊपर, ये वाली दूरी देखो आप ए अपॉन टू, भाई जितनी दूरी ये है उतनी दूरी ये होगी, ये कितनी होगी B upon two, Z x तो ये है यहाँ पे, तीसरा तो ज़ीरो होगा भाई। मेरे ख्याल से आपके समझ आ चुकी बात जो मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, आगे की तरफ चलते हैं। इस पॉइंट की बात कर रहा हूँ, ये वाला A upon two comma B upon two और ये ज़ीरो कैसे हुआ, देख लो आपके सामने है भाई। आप ऐसे ही तो बताते हो ना। अगर मान लिया जाए यहाँ सपोज दैट ये वाला point P x comma Y है, तो इसका मतलब ये है कि एक्स एक्स तो ये एक्स दूरी तो ये है और वाई दूरी ये है, ये दूरी वाई है, ये दूरी एक्स है। देखो ना आप, जब मिड पॉइंट है, यहाँ से ये होगा, यहाँ से ये होगा, ए अपॉन टू होगा, बी अपॉन टू होगा, जीरो होगा। ओके, हम लोगों को शो क्या करना है, we want to show that, क्या शो करना है, ए लाइन साफ साफ लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर, perpendicular to the A line जो किस पॉइंट से जाती है, सी से जाती है, राइट एंगल सी है, साफ साफ कह रहा है इसके अंदर। A line through C perpendicular to the plane, ये लाइन जो है ना, ये जो प्लेन है इसके परपेंडिकुलर है। Okay, perpendicular to the plane is the principal axis. क्या होगी भाई, principal axis होगी एट पॉइंट सी। ये बात आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। ओके, जब एट पॉइंट सी के ऊपर या principal axis होगी तो मेरे पास जो प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया होता था, ध्यान से सुनना, पूरी डिटेल में बता रहा हूँ, एक एक वर्ड बता रहा हूँ। हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया का जो है ना एक फार्मूला होता था, और फार्मूला ये होता था भाई, ए एक्स स्क्वायर होता था, बी वाई स्क्वायर होता था, सी जेड स्क्वायर होता था, minus two D Y Z होता था। गलती ना कर दूँ मैं, एक बार चेक कर लूँ क्वेश्चन को, कभी यहाँ वाई जेड की जगह कुछ और हो, एक्स वाई जेड ही है, माइनस के टू ई एक्स जेड होता था, माइनस के टू एफ एक्स वाई होता था, बराबर होता था कांस्टेंट के, यही होता था ना। अगर ये वाला है, ये परपेंडिकुलर अगर आ चुका तो जाहिर सी बात है दो तो वाई और जेड तो ऑटोमेटिकली ज़ीरो हो जाएंगे भाई, सॉरी डी और ई तो ज़ीरो हो जाएंगे। ओके, ये principal axis बनने की वजह से वाई जेड प्लेन के अंदर, यानी वाई जेड प्लेन का प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया और उसके बाद जो है जेड एक्स प्लेन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़ीरो होंगे। क्लियर कट बता रहा हूँ मैं आपको। ओके, सो that, so that ध्यान से सुनना मेरे वर्ड्स को। मेरी जो ये एक्सिस है principal axis यहाँ आ रही है, यानी जेड एक्सिस के ऊपर है। सो that आप क्या कहोगे, So that product of inertia, product of inertia कौन से वाला, डी बराबर होगा ई के, और दोनों के दोनों क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। क्यों? ये जो है जेड एक्सिस के, जेड एक्सिस के साथ है, और ये कौन कौन से प्लेन के अंदर आ रही है, वाई जेड प्लेन में है और जेड एक्स प्लेन के अंदर है। क्लियर, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। एंड फार्मूला मेरे पास क्या होता है, फ्रॉम फार्मूला, अगर मैं फार्मूला की भी बात करूं तो मैंने आपको बताया था कि डी बटे वाई बार बराबर होता था ई बटे एक्स बार। इस फार्मूले का मैंने आपको प्रूफ दिया था। तो इसका मतलब ये निकलता है, और ये पूरा फार्मूला था, एच बराबर था डी बटे एम वाई बार बराबर था ई बटे एम एक्स बार, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो एच इज इक्वल टू कितना निकल गया, ज़ीरो निकल गया। ओके, जब H is equal to zero निकल चुका, so that H is equal to zero, अगर H is equal to zero है तो मैं क्या कहूँगा, Z axis is the principal axis, so that मैं क्या कहूँगा, एच तो ज़ीरो हो चुका। तो अगर आप मेरी थ्योरी और lecture सीरीज़ देखते हुए आ रहे हो तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी बच्चों, अगर आप बिल्कुल नए हो तो आपको प्रॉब्लम पक्का होगी। अगर H is equal to zero है तो इसका मतलब ये निकलता है mathematically, okay, if H is equal to zero जो निकल चुका है, then principal axis the Z x, then Z axis is कैसी एक्सिस है, principal axis है। अब काम स्टार्ट होगा मेरा। Z axis is principal axis, और किस पॉइंट के ऊपर है, एट पॉइंट सी। ओके, ये जो एक्सिस है इस पॉइंट के ऊपर कैसी होगी, principal axis हो जाएगी। क्लियर? क्यों, एच तो इसके अंदर है ही नहीं। अब सवाल पैदा ये होता है कि सर आप कौन से एच की बात कर रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रही है बात। ये देखो बेटा, यहाँ ये जो एच था, ये जो मेरा ग्राफ है, जो मैंने principal axis की आपको ये डेफिनेशन जो बताई थी, यहाँ principal axis की डेफिनेशन मैंने बताई थी, और ये जो मैंने एच कैलकुलेट किया था, ओके, ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ओके, जब ये एच ही ख़त्म हो चुका तो ये देखो जेड एक्सिस, जिस भी एक्सिस के ऊपर हम पॉइंट लेकर के चलते हैं वो एक्सिस क्या होती है, principal axis होती है अकॉर्डिंग टू थ्योरी। आगे की तरफ चलते हैं भाई, तो मेरे पास क्या निकल करके आया भाई, now I am calculating the value of A B and C. अब ए बी सी और की बात करते हैं भाई, पहले तो फार्मूला देख लो आपके पास क्या है। हमारे पास फार्मूला क्या है बेटा, now ये फार्मूला तो आप जानते ही हो, ए एक्स स्क्वायर प्लस के ये बी वाई स्क्वायर है, और बी वाई स्क्वायर के बाद जो है और एक मेरे को चाहिए होता है यहाँ पे डी और ई तो जीरो हो चुका, minus two F X Y is equal to क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये तो फार्मूला होता है। ओके, इसको यहाँ बताने का मतलब ये है कि ए जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, बी भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, एफ प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया है। ए मोमेंट ऑफ इनर्शिया है with respect to X axis, B moment of inertia है with respect to Y axis, और एफ जो प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया है with respect to X Y plane जो इसके साथ लिखा हुआ है। अब मैं ए की वैल्यू कैलकुलेट करूंगा, बी कैलकुलेट करूंगा और एफ कैलकुलेट करूंगा। फार्मूला आपको पता ही है। फार्मूला आपके पास जो होता है ना बेटा वो ये होता है थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, फार्मूला भी बता दूं मैं। थीटा इज इक्वल टू होता है एक बटे दो tan inverse two F upon B minus के A. This is your standard formula. Okay, इसी वजह से मेरे को बी और ए कैलकुलेट करना पड़ रहा है। Now I am calculating the value of B और ए। देखो बेटा, आप यहाँ से देखो, आप ये आपका ग्राफ हो चुका और ये इधर कैलकुलेशन स्टार्ट। ए बराबर, अब ए की बात करूँगा। ए मैंने आपको पहले से ही बताया moment of inertia with respect to X axis, यानी ए बराबर होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट ले लो आप, अबाउट सी एक्स। ए बराबर, ध्यान से सुनना, इसकी बात कर रहा हूँ, एस इसके लिए जब ये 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 एक्सिस है तो मेरा मास यहाँ है, मास की वैल्यू कितनी है एम अपॉन थ्री, दूरी कितनी है यहाँ से यहाँ तक बी अपॉन टू, कितनी होगी भाई बी अपॉन टू का स्क्वायर। सवाल पैदा होता है ये क्यों लिखा आपने, फार्मूला होता है M into R square, I बराबर मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई बराबर एम आर स्क्वायर होता है। ये निकल गया, एक तो ये है, इसके लिए तो ज़ीरो हो जाएगा। दूसरे की बात कर लेते हैं, इस पॉइंट की बात करता हूँ, ये वाला, इसके लिए तो ज़ीरो हो जाएगा भाई। ओके, दूसरे और इसके लिए तो इस एक्स पर तो निकाल ही रहा हूँ मैं, इसकी तो ज़रूरत भी नहीं है। प्लस दूसरा ये है, ये है ना, मास कितना है एम अपॉन थ्री, यहाँ से यहाँ तक दूरी कितनी है वाई एक्सिस है ना, वाई वाला कोऑर्डिनेट देखो बी बटे दो का स्क्वायर। क्लियर, आप इसको सॉल्व करो या ना करो, ए की जो वैल्यू जो निकल करके आएगी, मैं सीधे लिख रहा हूँ बेटा, ये कितनी हो जाएगी भाई, चार तिया बारह, ये होगा एम बी स्क्वायर बटे बारह प्लस एम बी स्क्वायर बटे बारह, यानी ये होगा एम बी स्क्वायर बटे छः हो जाएगा। जो ये है वही है भाई। क्लियर, यानी आपके पास ए बराबर जो निकल करके आया एम बी स्क्वायर बटे छः। एक रिजल्ट तो आपका ये आ चुका। दूसरे वाले रिजल्ट की बात करता हूँ बी की। बी बहुत आसान है, बी बराबर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। अगर ये सी एक्स के रिस्पेक्ट में था तो सी वाई के रिस्पेक्ट में ले लेंगे दूसरे वाला। अबाउट आपको तो पता ही है, सीरीज देखते हुए आ रहे हैं आप, सी वाई। तो B is equal to mass तो उतना ही रहना है भाई, एम अपॉन थ्री होगा इंटू दूरी देख लेते हैं वाई एक्स के रिस्पेक्ट में ए बाई टू है, ये भी ए बाई टू है। देखो ना आप वाई एक्स के, देखो ना आप, एक मास ये है दूसरा मास ये है, ये तो छोड़ दिया जाएगा आपके ऊपर भाई। कितना होगा M by three, M by three same हो जाएगा, M by three A upon two का स्क्वायर प्लस दूसरे वाला कितना होगा M by three A upon two का स्क्वायर सेम निकल करके आएगा, बी की जगह ए होगा, एम ए स्क्वायर बटे छः। ए की बी की वैल्यू कितनी निकल गई भाई, एम ए स्क्वायर बटे छः। एफ की बात करते हैं प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया की। ओके, आगे चलते हैं भाई, एक बार इनको लिख लेता हूँ मैं, फिर आगे की तरफ चलूँगा। यहाँ से ए कितना आ चुका है मेरा भाई, ए बराबर निकला हुआ है एम बी स्क्वायर बटे छः, और बी बराबर कितना निकला हुआ है एम ए स्क्वायर बटे छः। नाउ एफ की बात करता हूँ प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया की, देखता हूँ क्या आएगा। एफ बराबर क्या है भाई, नाउ एफ बराबर है मेरे पास, पूरा ही लिख दूंगा मैं, product of inertia C X और सी वाई प्लेन अबाउट किसके, about C X comma C Y plane की बात कर लूँ। अगर आपने मेरी प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया की डेफिनेशन पढ़ी हुई है, lecture नंबर टू देखा है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी भाई, और अगर देखा नहीं देखा है तो प्रॉब्लम होगी। देखो आप, यहाँ से ये दूरी चलेगी, यहाँ से ये दूरी चलेगी, एम अपॉन थ्री तो है ही भाई, एम अपॉन थ्री तो है ही। चलो भाई मास तो एम अपॉन थ्री है ही। एक्स एक्स पे दूरी कितनी है, ए अपॉन टू है ना। वाई एक्स के लिए दूरी कितनी है, बी अपॉन टू है ना। आप इस पॉइंट से भी ट्रीट कर सकते हो। देखो आप A upon two B upon two बात तो एक ही है। ओके, डेफिनेशन ये होती है कि अगर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, पॉइंट यहाँ है, इसका मास एम है, ये वाली दूरी एक्स है, ये वाली दूरी वाई है, तो फार्मूला होता है M into X into Y, इसकी एक्स एक्स से दूरी, वाई एक्स से दूरी। ओके, मैं इस प्लेन के अंदर इन एक्स वाई प्लेन, अगर ये एक्स वाई प्लेन है तो मेरे पास ये एक्स वाई प्लेन बैठ रहा है। ओके, एक्स एक्स से दूरी देखी, वाई एक्स से दूरी देखी, ये आ चुकी है। कितनी निकली, एम ए बी बटे बारह लिख दूँ, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे की तरफ चलता हूँ। If Theta be the angle of principal axis, ये तो आपको पता ही है। Theta be the angle of कौन सी एक्सिस का हो, principal axis. अब सवाल पैदा होता है कि सर ये principal axis कैसे बन जाएगी। यहाँ से जो है ना एक्स एक्सिस मेरा जो है ना वो ऐसे ऐसे ही हो जाएगा, एक्स एक्सिस इधर बढ़ जाएगा ना, ओके। थीटा जो है ना एंगल अगर ये है तो आप इसी को मान सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। principal axis के साथ अगर थीटा कोई एंगल बनाता है तो भाई आप इस चीज़ को जानते हो, फार्मूला क्या होता है भाई, थीटा बराबर होता है एक बटे दो tan inverse two F upon कितना होगा भाई, बी माइनस ए होता है। तो थीटा इज इक्वल टू तो होएगा एक बटे दो टेन इनवर्स मेरा एज इट इज, एफ की वैल्यू डाली दो गुना एम ए बी बटे बारह बटे एम ए स्क्वायर बटे छः प्लस सॉरी माइनस होगा ये एम बी स्क्वायर बटे छः। मेरे को एक बात बताओ भाई, थीटा बराबर एक बटे दो टेन इनवर्स छः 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 ख़त्म, एम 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 कॉमन लेने के बाद ऊपर नीचे से ख़त्म, इतना तो कर ही दोगे, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो आप, ओके। छः दूनी बारह, नीचे से छः कॉमन लिया, यहाँ से ख़त्म, एम से एम कट जाएगा, कितना बचेगा भाई, क्या ये नहीं बचेगा, ऊपर बचेगा ए बी, नीचे बचेगा ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर। तो थीटा इज इक्वल टू कितना निकल गया, एक बटे दो टेन इनवर्स ए बी बटे ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर। और यही आपको प्रूफ करना था। कहोगे सर कहाँ लिखा हुआ है प्रूफ करना था, ये देखो बेटा यहाँ लिखा हुआ है एक बटा दो टेन इनवर्स ए बी बटे ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर। भाई मैंने तो बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, कमेंट बॉक्स के अंदर क्वेश्चन को डाल दीजिए, आपकी हेल्प भी कर दूंगा। और हाँ, इस चैनल के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है बेटा, सीधी सी बात, आपको जुड़ना है जुड़ जाना, अदरवाइज आपकी मर्जी। बाय।